नमस्कार, आप देख रहे हैं newz world india, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। किसान नेता राकेश टिकैत आज से दो दिन के दौरे पर गुजरात पहुंचे हैं। राकेश टिकैत सीधा राजस्थान से गुजरात आए। गुजरात आते ही राकेश टिकैत अंबाजी में पहुंचे, जहां उन्होंने देश और दुनिया में जाने माने प्राचीन मां आदिशक्ति माता अंबाजी मंदिर में पूजा अर्चना की और लोगों से मिलकर उनसे संवाद किया। मथुरा के थाना गोविंद नगर के शीतला माता के मंदिर पर सेवायत पुजारियों द्वारा सरेआम एक व्यक्ति को मंदिर के अंदर ही मारने पीटने का मामला सामने आया। यहां पूजा करने के नाम पर पुजारियों द्वारा सभी पूजा करने वालों से मंदिर में एंट्री के नाम पर 10-10 रुपए जबरन वसूले जा रहे थे, जिसको देने से मना कर दिया तो एक साथ वहां मंदिर में इकट्ठा होकर पुजारियों ने जमकर युवक के साथ मारपिटाई कर दी, जिसके बाद मंदिर पर पूजा करने आए लोगों ने बामुश्किल ये लड़ाई बंद कराई। अंबेडकर नगर में अस्पताल की लापरवाही के चलते महिला की दर्दनाक मौत हो गई। परिजनों ने रुपए की डिमांड तुरंत पूरा न करने पर इलाज में लापरवाही का आरोप लगाया। महिला की हालत लगातार बिगड़ने पर परिजनों के बार-बार कहने के बावजूद मरीज को रेफर नहीं किया गया। मौत के पश्चात पहुंचे प्रशासन के समझाने बुझाने के बाद परिजन पोस्टमार्टम के लिए तैयार हुए। प्रतापगढ़ में एसपी आकाश तोमर की अगुवाई में शराब माफियाओं के खिलाफ अभियान जारी है। कुंडा में शराब माफियाओं के गोडाउन पर रात दो बजे तक छापेमारी की गई। एसपी आकाश तोमर लगातार पुलिस टीम के साथ खुद मौजूद रहे हैं। तमाम शराब बनाने के अवैध उपकरण भी यहां से बरामद किए गए। उत्तर भारत का सबसे अधिक लोकप्रिय रंगनाथ जी का मेला आज वृंदावन के रंगनाथ मंदिर में आयोजित किया गया। इस अवसर पर भगवान रंगनाथ को चंदन के रथ में विराजमान कर शोभा यात्रा निकाली गई, जिसमें हजारों श्रद्धालुओं ने भाग लिया। सिद्धार्थनगर में पैसे के लेन देन को लेकर दो पक्षों में जमकर लाठी डंडे चले, जिसकी वीडियो सामने आई है और ये वीडियो तेजी के साथ वायरल भी हो रहा है। दो दिन पुराना ये वीडियो बताया जा रहा है। सदर थाना क्षेत्र के वजीराबाद का ये वीडियो। गोरखपुर में पंचायत चुनाव में पर्चा दाखिल करने वाले दावेदारों को पर्चा भरने से पहले सात तरह के दस्तावेज तैयार करने थे। इसके लिए वो विकासखंड कार्यालय से लेकर कचहरी तक के चक्कर लगा रहे थे। कुछ ने ये दस्तावेज तैयार करवा लिए हैं तो कुछ बनवाने की लाइन में हैं। बुलंदशहर की वालीपुरा नहर में मिला एक मासूम बच्चे का शव। राहगीरों ने शव की सूचना पुलिस को दी। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मासूम की शिनाख्त दादरी निवासी दक्ष के रूप में हुई। इकतीस मार्च से दक्ष अपने घर के बाहर से अचानक गायब हो गया था। कानपुर देहात नगर पंचायत सिकंदरा की बेशकीमती जमीन पर रात के अंधेरे में कब्जा हुआ है। शासन प्रशासन को अधिशासी अधिकारी द्वारा अवगत कराने के बावजूद अवैध निर्माण रोकने का कोई भी प्रयास नहीं हुआ। कानपुर देहात में न्यायालय में भूमि विवाद का मामला विचाराधीन होने पर भी सदर एसडीएम की रोक के बावजूद भी दबंग यहां पर निर्माण करा रहे हैं। पीड़ितों ने अकबरपुर चौकी प्रभारी पर गंभीर आरोप लगाए। पुलिस की मिलीभगत से निर्माण होने की बात कही है। प्रतापगढ़ में लगभग आधा दर्जन दबंगों ने गरीब महिला के घर पर जबरदस्त तोड़फोड़ की। गिड़गिड़ाती रही महिला और दबंग उत्पात मचाते रहे। महिला के घर में रखी बाइक को दबंगों ने लाठी से पीट पीट कर तोड़ दिया। दबंगों को कानून का और पुलिस का खौफ नहीं है।
बुलंदशहर में बाइक सवार दंपति की गोद से फिसलकर बराबर से गुजर रहे ट्रक की चपेट में आने से मासूम बच्चे की दर्दनाक मौत हो गई। सुबह सिरोरा गांव से अनूप शहर आए थे बाइक सवार दंपति। मौके पर पहुंची पुलिस ने ट्रक को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए मासूम का शव भेजा है। बुलंदशहर में आग से गरीबों की कई झोपड़ियां जलकर राख हो गईं। आग के कारणों का पता लगाने पुलिस जुटी हुई है। झोपड़ी में रखा अनाज, बिस्तर, कपड़े समेत सारा सामान जलकर राख हो गया। पीलीभीत में प्लाट पर मकान बनाने के लिए नींव खुदवाई गई। हाउसिंग सोसाइटी की जमीन पर यह मकान बनाया जा रहा था। साल 2018 और 2012 में प्लाट का बेनामा कराया गया था। बताया जा रहा है कि धार्मिक स्थल की जमीन पर मकान बनाने का आरोप लगा है। दबंगों ने प्लाट पर चल रहे निर्माण कार्य में रोकने की कोशिश की। पीड़ित ने मामले की शिकायत एसडीएम सदर से की है। कुशीनगर के सेवररी ब्लॉक में हाईटेंशन तार गिरने की वजह से दो घर जलकर राख हो गए, जिसमें जानमाल का नुकसान नहीं हुआ है। बताया जा रहा है कि तेज हवा के चलते हाईटेंशन तार टूटकर मकान पर गिर गया, जिससे आग लग गई। रामपुर बिलासपुर क्षेत्र में एक शर्मसार कर देने वाला मामला सामने आया। कोतवाली क्षेत्र के एक गांव में कक्षा सातवीं में पढ़ने वाले बारह साल के मासूम के साथ गांव के एक युवक ने कुकर्म की घटना को अंजाम दिया। पुलिस को पीड़ित द्वारा तहरीर दे दी गई है, मगर पुलिस ने अभी तक रिपोर्ट दर्ज नहीं की। बाराबंकी में जमीन विवाद में दो पक्षों में जमकर लाठी डंडे चले। मारपीट में एक बुजुर्ग महिला को गंभीर चोटें आई हैं। जिला अस्पताल उसे रेफर किया गया है। मारपीट का वीडियो भी तेजी के साथ वायरल हो रहा है। सुबेहा थाना क्षेत्र के कल्याण का पुरवा गांव का मामला। ललितपुर में पांचवें कत्ल से पहले सीरियल किलर गिरफ्तार हुआ है। साइको किलर पप्पू सेन पर पच्चीस हजार का इनाम था। रघुनंदन वैद्य की हत्या कर फरार था हत्यारा पप्पू सेन। फरार होकर उड़ीसा में अपनी सास ससुर साले की भी हत्या कर दी थी। पत्नी के आशिक की फिराक में हत्यारा घूम रहा था। अवैध तमंचा और नौ कारतूस इसके पास से बरामद हुए हैं। और यह समाजवादी पार्टी से एमएलसी कमलेश पाठक का अवैध निर्माण ध्वस्त किया गया। अधिवक्ता और बहन की हत्या के मामले में जेल में बंद है एमएलसी और उसका भाई। अवैध विद्यालय पर प्रशासन का बुलडोजर चला है। जनक दुलाल इंटर कॉलेज को ध्वस्त किया गया। सदर कोतवाली का ये पूरा मामला। अम्बेडकर नगर में अज्ञात कारणों के चलते आग से गेहूं की फसल जलकर राख हो गई। पचास बीघा से अधिक जलकर गेहूं की फसल राख हुई है। आग लगने के घंटों बाद फायर ब्रिगेड पहुंची। ग्रामीणों ने कड़ी मशक्कत के बाद किसी तरह से आग पर काबू पाया। समनपुर थाना क्षेत्र के नेली गांव की घटना। सहारनपुर में खेत में काम कर रहे तीन भाइयों पर गुलदार ने हमला कर दिया। हमले में एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया, जबकि दो भाइयों ने भागकर जान बचाई है। जख्मी युवक को बेहट सरकारी अस्पताल में भर्ती कराया गया। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए newz world india के साथ।